तो माय डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए 5th सेमेस्टर के एंशिएंट हिस्ट्री यानी कि prachin etihas के पूरे के पूरे सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तो आज की इस वीडियो से बहुत सारी आपको हेल्प मिलने वाली है। जो भी B.A 5th सेमेस्टर यानी कि B.A पंचम सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, जिनको आने वाले दिनों में हिस्ट्री यानी prachin etihas की परीक्षा देनी है, उनको आज की इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगी। आपको पता चलेगा कि जो हिस्ट्री का पेपर आएगा उसमें क्वेश्चन जो आएँगे ना, जब पेपर आपको मिलेगा तो उसमें क्वेश्चन होंगे ना, वो क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाएँगे, किस टाइप के क्वेश्चन आएँगे, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक से वो क्वेश्चन बनेंगे, ये सब आपको जानकारी मिलेगी। क्योंकि मैं आपको जो टॉपिक्स बताने वाला हूँ इन्हीं टॉपिक्स से संबंधित ही प्रश्न आएँगे, इससे बाहर का कुछ भी नहीं आएगा, सब इसी टॉपिक्स से आपकी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएँगे, तो वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, B.A तृतीय वर्ष है यानी कि B.A थर्ड ईयर है, सेमेस्टर आपका पंचम है। आप सभी को जानकारी होगी कि B.A थर्ड ईयर में जब आप जाते हैं तृतीय सेमेस्टर में, तो यहाँ पर आपको आ, हर सेमेस्टर के मतलब कि हर सेमेस्टर में आपको पर सब्जेक्ट के दो पेपर देने होते हैं। जैसे कि आप B.A थर्ड ईयर में गए, B.A 5th सेमेस्टर में, तो यहाँ पर जो आपका prachin etihas का होगा पेपर, इसमें दो पेपर होंगे, पहला पेपर दूसरा पेपर। तो ये पहले पेपर का सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। और, अ, सब्जेक्ट आपका एंशिएंट हिस्ट्री है यानी कि prachin etihas है, और प्रश्न पत्र का नाम यहाँ पर लिखा भी है, state economy and society of ancient India, ठीक है। और ये जो पूरा पूरा सिलेबस है, ये पूरा पूरा जो टॉपिक्स है ये इंग्लिश में है सिलेबस, और आपको अच्छे से समझा सके, आप अच्छे से समझ सके, इसलिए पूरे पूरे सिलेबस को मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर लिया, वही चीज़ हिंदी में कर लिया है बस, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट से संबंधित क्या पूछा जाएगा उसकी जानकारी देते हैं। तो फर्स्ट यूनिट से संबंधित क्वेश्चन कुछ आएँगे, जैसे प्राचीन भारत में वर्ण और जाति के बारे में बताइए, यानी प्राचीन भारत मतलब पुराने समय का जो भारत में भारत था, ठीक है, मतलब कि अभी भी चल रहा है <laughs> वो ऐसी बात नहीं, प्राचीन समय में मतलब पुराने समय में भारत में वर्ण और जाति के बारे में बताना है कि वर्ण और जाति अवधारणा सर्वेक्षण क्या था। तो कुल मिला के सिंपल सा यहाँ पर वर्ण और जाति के बारे में क्वेश्चन बनेंगे कि प्राचीन भारत में वर्ण के बारे में बताइए, प्राचीन भारत में जाति के बारे में बताइए। तो ध्यान से सुनेंगे। प्राचीन भारत में वर्ण को चार भागों में डिवाइड किया गया है, ध्यान से सुनेंगे, जिसको आप लोग जानते भी होंगे, ठीक है। ध्यान से सुन लीजिए। पहले पे है चार, आ, मतलब कि वर्ण में डिवाइड किया गया है। पहले नंबर पे है आपका क्षत्रिय, ठीक है, और दूसरे नंबर पे आ जाएगा ब्राह्मण, तीसरे नंबर पे आ जाएगा वैश्य, और चौथे नंबर पे आ जाएगा शूद्र। यही चार वर्ण हैं जिसके अंतर्गत अन्य जातिकियाँ मतलब कि अन्य जो जाति हैं वो कैटेगराइज्ड की गई हैं। मेन ये वर्ण हैं, ठीक है। वर्ण में आपको क्षत्रिय पहला है, तो ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र, ठीक है। तो फिर जैसे कि आप जाति में आ गया, देखिए वहाँ पर वर्ण समाप्त हो गया, ये चार वर्ण हैं, ठीक है। वर्ण के बाद जाति आ गया, तो जाति में यही सब आएगा। जैसे क्षत्रिय में, क्षत्रिय में बहुत लोग देखिए, जैसे कि बहुत लोग, अ, सिंह लगाते हैं, ठीक है, बहुत बहुत लोग जो हैं, अ, वंशी लगाते हैं, वंशी लगाते हैं, बहुत लोग इसी में चौहान लगाते हैं, बहुत लोग इसी में लोग ठाकुर लिखते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या आ गया, जात के अंतर्गत आ गया, ठीक है। मतलब कि मेन तो क्षत्रिय है, क्षत्रिय के अंतर्गत ये सब आ जाएंगे आपका, जैसे कि ठाकुर बहुत लोग लिखते हैं, बहुत लोग सिंह लिखते हैं, बहुत लोग चौहान लिखते हैं। फिर उसके बाद दूसरा क्या था, दूसरा था ब्राह्मण। तो ब्राह्मण में बहुत लोग आपने देखा होगा कि बहुत लोग शुक्ला लिखते हैं, बहुत लोग तिवारी लिखते हैं, ठीक है, बहुत लोग मिश्रा लिखते हैं, ठीक है। इसी तरह बहुत लोग अलग अलग अपनी जो जाति मतलब कि है तो मेन वर्ण, वर्ण के अंतर्गत जो जाति को कैटेगराइज किया गया है, तो ये ब्राह्मण के अंदर मिश्रा, शुक्ला, तिवारी, ठीक है, और बहुत लोग इसी में लगा देते हैं, त्रिपाठी लगा देते हैं बहुत लोग, ठीक है। उसके बाद आपका आ जाएगा वैश्य और शूद्र। वैश्य और शूद्र के अंतर्गत जो अलग अलग जैसे कि जो जाति के लोग हो, जैसे कि मौर्य हो गया, यादव हो गया, ठीक है, ये सब आ जाएंगे। और शूद्र का मतलब जो नीची जात के लोग हो, जैसे कि चमार हो गया, या फिर जिनको आप लोग फांसी जाति के लोग हो गए, या फिर जिनको आप लोग बोलते हैं कि ये लोग छुआछूत वाले नहीं, शूद्र हैं। जैसे कि जैसे कि आपने सुना होगा कि जो मतलब कि जंगलों में रहते हैं, ठीक है, जिनको बनमानुष कहा जाता है, तो ये सब आ जाएंगे शूद्र के अंतर्गत, ठीक है। तो इस तरह ये कैटेगराइज किया गया, इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा आश्रम व्यवस्था। आश्रम व्यवस्था आश्रम व्यवस्था जो है एक ऐसी पद्धति है जिसके अंतर्गत मनुष्य अपने संपूर्ण जीवन को, ठीक है, अपने संपूर्ण जीवन को तीर्थ यात्रा के रूप में स्वीकार करता है, या फिर तीर्थ यात्रा के रूप में मनुष्य के जीवन को स्वीकार किया गया है आश्रम व्यवस्था या फिर आश्रम पद्धति के अंतर्गत, जिसमें से कई सारे पुरुषार्थ हैं, ठीक है, यानी कि चार पुरुषार्थ हैं आश्रम व्यवस्था के अंतर्गत ही पुरुषार्थ हैं, जिसमें से मैं आपको बता रहा हूँ कौन कौन से पुरुषार्थ हैं, जिसमें इंसान के पूरे जीवन शैली के बारे में बताया गया है कि किस साल से किस साल तक ये आपकी अवस्था आएगी। तो ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ध्यान से सुनेंगे, चार पुरुषार्थ होते हैं। नंबर एक पे जो है वो ब्रह्मचर्य हो गया, नंबर दो पे आपका गृहस्थ हो गया, गृहस्थ आश्रम, ठीक है, पहले पे ब्रह्मचर्य आश्रम, दूसरे पे गृहस्थ आश्रम, तीसरे पे वानप्रस्थ आश्रम और चौथे पे आपका आ गया संन्यास आश्रम, ठीक है। तो इन चार पुरुषार्थों के बारे में आपको तैयार कर लेना, जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही आएगा, पुरुषार्थ बताइए, पुरुषार्थ के नाम लिखिए, तो आपको ऐसे तैयार कर लेना। उसके बाद आ, संस्कार से संबंधित क्वेश्चन आएंगे, जो आपके रीति रिवाज हैं, अलग अलग लोगों के अलग अलग संस्कार हैं, अलग अलग जो उनके रीति रिवाज हैं, जो पैटर्न, जैसे कि किसी भी जनरेशन में आपके बाबा दादाजी थे तो उनके कुछ संस्कार रहे, कुछ चीज़ को जैसे कि जम ज़मींदारी करना, कि सभी की ज़मीन को हड़प कर लेना, हड़पने के बाद फिर उन पर राज करना, जैसे कि राजा लोग क्या करते थे, उनकी ज़मीन को, जो उनकी प्रजा थी उनकी ज़मीन को अपने हक में कर लेते थे, फिर अपने अपने हक में करने के बाद और उन्हीं की ज़मीन पे कार्य कराते थे और जो उसमें से अनाज होता था वो आधा अपना रखते थे, आधा जो प्रजा थी उनको देते थे, ठीक है। तो ये संस्कार मतलब कि संस्कार के अंतर्गत यही नहीं आता, बहुत सारे अच्छे भी संस्कार आते हैं कि प्रजा की रक्षा करना, आ, लोगों को आ, लोगों की हेल्प करना, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें आ जाएँगी, बहुत सारे रिस्पेक्ट करना, ये सब आ जाएँगे। विवाह प्रणाली से संबंधित क्वेश्चन आएँगे। पहले विवाह की प्रणाली कुछ अलग थी, ठीक है, और अब की बहुत ही अलग है, तो इसके बारे में क्वेश्चन आएगा, ठीक है। विवाह के उद्देश्य बताइए, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि प्राचीन भारत में पहले के प्राचीन भारत में विवाह के उद्देश्य बताइए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। अगला है कि प्राचीन भारत में महिलाओं की स्थिति, यानी कि पहले के समय में प्राचीन भारत में महिलाओं की कंडीशन क्या थी, महिलाओं की किस नज़रिए से देखा जाता था, उनकी क्या समस्याएँ थी, उनको किस तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता था, प्राचीन समय मतलब कुल मिलाकर कंडीशन कैसी थी महिलाओं की, आपको लिखना, जो कि एक महत्वपूर्ण टॉपिक्स है। फर्स्ट यूनिट से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये बहुत ही रामबाण टॉपिक्स है और यूनिट है, इससे संबंधित बहुत ही आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ आज के इस वीडियो में आपको ये जानकारी दे रहा हूँ कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हैं, ठीक है, और कहाँ कहाँ से प्रश्न बनेंगे, ताकि आपको पता तो हो सके, सके तो यहाँ यहाँ से प्रश्न बनेंगे तो आप उस हिसाब से तैयारी कर सकेंगे, ठीक है। बाकी इन सभी का उत्तर, इन टॉपिक्स के बारे में कैसे आपको आंसर तैयार करना है, कहाँ पर मिलेगा, उसकी जानकारी हम आपको दे देंगे, ठीक है। और सेकेंड यूनिट में आपको राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांत आएंगे, ठीक है। तो राज्य जो होता है उसकी उत्पत्ति कैसे हुई है, ठीक है, और उत्पत्ति के बहुत सारे जो विद्वान हैं, बहुत सारे जो वैज्ञानिक हैं, इन लोगों के अलग अलग सिद्धांत हैं, अलग अलग मॉडल हैं, अलग अलग लोगों ने अलग अलग तरीके से बताया, तो उसके बारे में क्वेश्चन आएगा। राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांत बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्वेश्चन है, रामबाण है, पक्का बचेगा। राज्य के कार्य बताइए, राज्य के प्रकार बताइए, ये दोनों क्वेश्चन नोट कर लीजिए, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है। उसके बाद शासक का राजनीतिक विचार एवं लोक कल्याण। शासक का मतलब हो गया राजा, जो राजा होता था या फिर जो भी सरकार होती थी, ठीक है, राजा राजा या फिर आप लोग कह सकते हैं सरकार। शासक का राजनीतिक विचार यानी कि राजनीति के क्षेत्र में जो राजा होता था उसके क्या विचार थे, और प्लस लोक कल्याण मतलब लोगों को कल्याण के लिए, लोगों की भलाई के लिए क्या क्या कदम उठाए गए, क्या क्या विचार हैं, उसके बारे में लिखना पड़ेगा। एक राजा के या फिर एक सरकार के राजनीतिक विचार क्या हैं और लोगों के कल्याण के लिए क्या क्या उन्होंने कदम उठाते हैं या फिर क्या क्या उनके विचार हैं लोगों के कल्याण के लिए, ये यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, जो कि एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। उसके बाद अगला टॉप यूनिट है यूनिट नंबर थ्री, सप्तांग सिद्धांत क्या है, मॉडल सिद्धांत क्या है, मौर्य का प्रशासन, गुप्त का प्रशासन, मतलब कि गुप्त समय में जो प्रशासन था, जो वहाँ का राजा था मौर्य वंश का, उसके बारे में लिखना है। गुप्त वंश का या फिर गुप्त काल के जो राजा थे, जो शासक थे, उनके बारे में लिखना है कि उस समय का प्रशासन कैसा था, मौर्य काल का प्रशासन कैसा था, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, नोट कर लीजिए। सप्तांग सिद्धांत क्या है, मॉडल सिद्धांत क्या है, ये टॉपिक्स है जिससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे, नोट करिए। अगला यूनिट है फोर्थ की स्थानीय प्रशासन क्या। स्थानीय का मतलब हो गया दो प्रकार होते हैं, हालांकि कई प्रकार के अलग अलग लोगों ने डिवाइड किए हैं।
गवर्नमेंट को, जैसे कि एक स्थानीय प्रशासन होता है तो स्थानीय प्रशासन के अंतर्गत ये हो जाता है क्षेत्र, क्षेत्र का प्रशासन, क्षेत्र की सरकार, मतलब एक राज्य या फिर एक क्षेत्र के अंतर्गत जो भी गवर्नमेंट होती है, फिर जो रूल्स बनाए जाते हैं उसको कहा जाता है कि क्षेत्रीय फिर स्थानीय प्रशासन, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन आएंगे स्थानीय प्रशासन क्या है, इसके बारे में बताइए, ठीक है, जिसमें से गुप्ता के प्रशासन के संदर्भ में और चोल राज्य के बारे में क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। गुप्त प्रशासन के बारे में बताइए, गुप्त काल में या फिर गुप्त वंश का राजा कौन था, उसका शासन काल कैसे चल रहा था, ऐसे प्रश्न आएंगे, ठीक है। और अगला जो टॉपिक है इसी में कि प्राचीन भारत में प्रमुख राजकीय कर बताइए, यानी कि भारत में बहुत सारे अलग अलग जो टैक्स हैं जिनको बोला जाता है वो अलग अलग कर लगाए गए थे, ठीक है, जिनके बारे में आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। प्रमुख राजकीय जो कर थे वो आपको लिखना पड़ेगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टैक्स के बारे में, हेल्पफुल क्वेश्चन है। अब आ जाएंगे यूनिट नंबर फाइव में। यूनिट नंबर फाइव में आपको प्राचीन भारत में भारत में कृषि भूमि प्रबंधन और स्वामित्व के बारे में लिखना है कि प्राचीन भारत में कृषि कैसे होती थी, कृषि का प्रबंधन कैसे होता था और जो स्वामित्व होता था यानी कि भूमि का मालिक होता था, ठीक है, उसको किस प्रकार समस्याओं का सामना करना पड़ता था या फिर जो भी भूमि का स्वामित्व होता था, ठीक है, उसको मतलब कि किस प्रकार से अपने कृषि को या फिर अपने खेत का देखभाल करके या फिर उसके खेत में बहुत लोग जो फसल होती थी उसमें हिस्सा बता बटा लेते थे। जैसे कि आम जनता पहले की थी ना, तो उसमें क्या करते थे, जो भी राजा हुआ था, सक, मतलब राजा होता था, शासक होता था, वो क्या करता था, वो इंसान से उसी के खेत से मतलब कि आधा अनाज ले लेता था, बोलता था कि आधा तुम रखो आधा हम रखेंगे क्योंकि हम यहाँ के राजा हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आपको प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। यहाँ से क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि प्राचीन भारत में कृषि की जो कंडीशन थी या फिर कृषि की जो स्थिति थी वह कैसी थी, ठीक है। प्राचीन भारत में कृषि की स्थिति के बारे में बताइए, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है, नोट कर लीजिए। अब सिक्स नंबर यूनिट में आपको देखने को मिल सकता है कि सिंचाई प्रबंधन, मतलब कि क्वेश्चन ऐसा हो सकता है कि प्राचीन भारत में सिंचाई प्रबंधन के बारे में बताइए, सिंचाई प्रबंध प्रबंध के लिए क्या व्यवस्थाएं थी, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है, नोट कर लीजिए। उसके बाद यूनिट नंबर सेवन में, यूनिट नंबर सेवन में आपको गिल्ड संगठन क्या है और निर्माण एवं कार्य, विदेश व्यापार और मार्ग, मतलब गिल्ड संगठन के बारे में आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है वो है विदेश व्यापार और व्यापार मार्ग, मतलब कि विदेश में जो व्यापार किए जाते थे, जैसे कि विदेश व्यापार का मतलब आप लोग समझते हैं एक देश से दूसरे देश में बिजनेस करना, व्यापार करना, कि जो चीज़ वहाँ पर नहीं वो इस देश से जाएँ और जो चीज़ें इस देश में नहीं वो वहाँ से आएँ, आयात निर्यात जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो विदेश में व्यापार करने के बारे में क्वेश्चन हो सकता है कि विदेश में व्यापार कैसे किए जाते थे और व्यापार जो किए जाते थे उनका मार्ग भी था, यानी कि आने जाने का जो रास्ता था, ठीक है, वो कौन-कौन से माध्यम थे जिनके माध्यम से एक देश से दूसरे देश में व्यापार करने के लिए जाया जाता था, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन हो सकते हैं। तो विदेश व्यापार और विदेश मार्ग के बारे में क्वेश्चन फंस सकता है, नोट कर लीजिए, ठीक है।
उसके बाद यूनिट नंबर एट में आपको देखने को मिलेगा भारत में शिक्षा प्रणाली से संबंधित, यानी कि प्राचीन भारत में शिक्षा की प्रणाली कैसे थी। तो पहले आप सभी को मालूम है कि आज के ज़माने के हिसाब से स्टूडेंट और टीचर्स नहीं हुआ करते थे। पहले जो हुआ करते थे ना, क्या कौन होता, गुरु हुआ करते थे और उनके शिष्य हुआ करते थे। पहले क्या है, गुरु और शिष्य हुआ करते थे, लेकिन अब क्या है, टीचर और स्टूडेंट हो गए। मतलब कि अब देखिए कितना परिवर्तन हुआ है। तो भारत में या फिर प्राचीन भारत में शिक्षा प्रणाली पहले की जो थी वो अलग थी और आज अलग है। पहले क्या था कि आश्रमों आश्रमों में बच्चों को पढ़ाया जाता था, या फिर अब बहुत सारे जो गुरु थे वो अपने जो शिष्य थे उनको मतलब कि तो आश्रम में, गुरुकुल में यहाँ पर पढ़ाई हुआ करती थी। जो शिष्य हो, मतलब कि जो गुरु होते थे अपने शिष्य को लेकर चले जाते थे, ठीक है। तो उनसे घर से कोई मतलब नहीं रहता था। हालांकि डिटेल में क्वेश्चन पूछा जाएगा आपकी परीक्षा में, तो आपको वो तैयार करना पड़ेगा। भारत में शिक्षा प्रणाली के बारे में लिखना है, वृद्धि और विकास, मतलब किस प्रकार से वृद्धि हुई है और किस प्रकार से उसका इंक्रीमेंट हुआ, उसमें बदलाव आया, ये आप सबको लिखना पड़ेगा। इसमें कुछ पाठ्यक्रम है। प्रमुख विश्वविद्यालय जो कि तक्षशिला है, नालंदा और विक्रमशिला, ये प्रमुख विश्वविद्यालय हैं जिनके बारे में क्वेश्चन आएगा कि तक्षशिला विश्वविद्यालय के बारे में बताइए, नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में बताइए, विक्रमशिला। हालांकि इसमें से जो ज़्यादा आने वाला क्वेश्चन है वो नालंदा विश्वविद्यालय और तक्षशिला विश्वविद्यालय से क्वेश्चन पक्का फंसेंगे फंसेंगे, ठीक है, कि तक्षशिला और नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, गारंटी के साथ फंसेगा, ठीक है, तैयार कर लीजिएगा। तो ये पूरा का पूरा जो सिलेबस है यहीं पर समाप्त होता। आठ यूनिट, आठ चैप्टर, आठ टॉपिक्स, आप जो भी बोले सब एक ही है, ठीक है। इन्हीं आठ यूनिट चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे, इससे बाहर का कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। अभी के लिए आप इसी तरह बेसिक टॉपिक्स को ढूंढ के इंटरनेट पे इनको सर्च करके अपनी तैयारी कर सकते हैं। बाकी जल्दी हमारी आने वाले दिनों में क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो आएंगी, जिसमें क्वेश्चन भी होगा और उसका उत्तर भी होगा और आपको पीडीएफ भी मिलेगी नोट्स के तौर पे, ठीक है। तो बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो में। जय हिंद।